आज मैं आपके लिए एक बहुत ही ब्यूटीफुल सी रेसिपी लेके आई हूँ। देखने में जितनी सुंदर है, खाने में उतनी ही टेस्टी है। इसे खा के आप सारे पिज़्ज़ा भूल जाएँगे। तो आज हम बनाएँगे Baked sunflower bread. बिल्कुल सूरजमुखी के फूल जैसी ये बनती है। बहुत सारी वेजिटेबल और पालक और चीज़ की स्टफिंग हमने इसमें की है। तो आइए बनाते हैं। यहाँ पे मैंने एक कप लिया है गुनगुना दूध, एक चम्मच चीनी ऐड करेंगे, एक बड़ा चम्मच हमने ड्राई ईस्ट का लिया है और इसे हम एक्टिवेट करने के लिए दस मिनट के लिए साइड में रखेंगे। ड्राई ईस्ट आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाता है। और अब हम यहाँ पे स्टफिंग ऐड स्टफिंग की तैयारी करते हैं, जिसमें मैंने पैन में दो चम्मच तेल गरम कर लिया है। इसमें ऐड करेंगे चॉप्ड अनियंस। तो प्याज को यहाँ पे काफ़ी बारीक बारीक कट करके आपको इसमें ऐड करना है और इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक हमको पका लेना है। तो आप यहाँ पे कोई भी वेजिटेबल्स ले सकते हैं। आजकल विंटर्स में बहुत अच्छी वेजिटेबल मार्केट में अवेलेबल हैं, जो आपका दिल चाहे आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे प्याज हमारे थोड़े से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। उसमें मैंने कैरेट और कैप्सिकम यानी गाजर और शिमला मिर्च को छोटा छोटा काट के ऐड कर दिया है। इसे भी हम थोड़ा कुक कर लेते हैं। तो वेजिटेबल्स यहाँ पे आप जितनी ऐड करेंगे उतनी ये और अच्छी बनेगी, हेल्दी बनेगी। अब मैंने इसके अंदर थोड़े से कॉर्न्स ऐड कर दिए हैं। तो मैंने यहाँ पे फ्रोज़न कॉर्न लिए हैं, वो मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। अभी से ये जो स्टफिंग है फ्रेंड्स, देखिए देखने में कितनी कलरफुल लग रही है। तो यहाँ पे हमारी जो स्टफिंग है थोड़ा सा सॉफ्ट हो गई है। अब हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है फ्रेश पालक। तो मैंने पालक को धो के और कट कर लिया था, वो मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। आधा कप के अराउंड पालक है। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं और जब तक हमारी पालक सब्जियों के साथ सॉफ्ट होती है तब तक हमारे को इसे पकाना है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी सॉल्ट। तो स्टफिंग में हम ज़्यादा मसाले ऐड नहीं करेंगे। मैंने यहाँ पे बस सॉल्ट ऐड किया है और पिंच मैं इसके अंदर ऐड करने वाली हूँ ब्लैक पेपर का। तो काली मिर्च मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से मिक्स करके ठंडा होने के लिए हम साइड में रखेंगे। जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें चीज़ ऐड करेंगे। अब यहाँ पे आटा तैयार करते हैं। तो दो कप लिया है मैंने मैदा, आप चाहे आटे से भी बना सकते हैं, गेहूँ के आटे से। और अब हमने जो ईस्ट को प्रूफ करके रखा था काफ़ी अच्छा यहाँ पे फर्मेंट हो गया है, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से हम सॉफ्ट डो प्रिपेयर करेंगे। अब बहुत से लोगों के पास ईस्ट नहीं होगा, अगर आपके पास ईस्ट नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा आधा कप के अराउंड फ्रेश कर्ड डालें, थोड़ा सा बेकिंग पाउडर एक चम्मच के अराउंड, बेकिंग सोडा आधा चम्मच और सॉल्ट ऐड करें, एक चम्मच तेल ऐड करें और इसको तैयार करके आप फर्मेंट करने के लिए रख सकते हैं। तब भी आपकी ये bread बहुत अच्छी बन के रेडी होगी। लेकिन ईस्ट से बनाएंगे तो ये बिल्कुल मार्केट स्टाइल बनेगी। अब मैंने थोड़ा सा ऑयल ऐड किया है इसमें और इसको अच्छे से थोड़ा मल के आटे को सॉफ्ट कर लेते हैं। तो आटे को आपको जितना अच्छा आप इसको अच्छे से नीट करेंगे उतना ही अच्छी हमारी जो bread है बिल्कुल सॉफ्ट फ्लफ़ी बन के रेडी होगी।
तो इसे अच्छे से हम थोड़ा हाथों से अच्छे से मलते हुए हम इसको ग्रीस कर लेंगे। अब यहाँ पे जो हमारा आटा है तैयार है, इसे एक बॉल में रख देंगे। 40 मिनट के लिए आपको इसे फर्मेंट होने के लिए, प्रूफिंग होने के लिए हमारे को साइड में रखना है। थोड़ा ऑयल से कोट कर देंगे और ढक के हम इसे रख देंगे 40 मिनट्स के लिए। गर्म जगह पे रखें, जैसे माइक्रोवेव के अंदर रख सकते हैं इसे। और आफ्टर 45 मिनट्स हम इसको यहाँ पे टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। तो दो बड़ी बॉल्स को मैंने यहाँ पे तोड़ लिया है, बिल्कुल इक्वल पार्ट्स में आपको डिवाइड करना है। अच्छा, अब जो हमारी फीलिंग थी वो यहाँ पे थोड़ा ठंडी हो गई है, उसमें हम चीज़ को मैंने ग्रेट करके ऐड कर दिया है। आप इसमें मोज़रेला चीज़ या नॉर्मल चीज़ कोई भी ले सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे जो दो पार्ट्स में बॉल्स को डिवाइड किया था उन्हें बिग चपाती में यहाँ पे बेल लेंगे। तो चपाती को थोड़ा थिक रखना है और दोनों को यहाँ पे बेल के रेडी कर लेते हैं। दूसरी चपाती भी मैं यहाँ पे बेल के रेडी कर लेती हूँ। अब आपको यहाँ पे एक बेकिंग ट्रे लेनी है और उसमें एक चपाती को बिल्कुल इसको बीच में ऐसे सेंटर से अच्छे से स्प्रेड करते हुए हमको प्लेस करना है। अब हम इसके ऊपर लगाएंगे स्पिनच प्यूरी। तो स्पिनच को मैंने थोड़ा सा पानी में उबाल के प्यूरी बना ली थी, वो मैं इसके ऊपर ऐड करूँगी। इससे इसका लुक भी अच्छा आएगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा। और अब हमें इसमें स्टफिंग ऐड करनी है, तो आपको स्टफिंग सेंटर में ऐड करनी है और थोड़ा-थोड़ा साइड में ऐड करना है। तो बीच में आप देख सकते हैं मैंने सेंटर में ऐड किया और साइड में ऐड किया है। अब इसके ऊपर दूसरी चपाती हमको प्लेस करनी है और पिंच करके साइड्स को हमारे को सिक्योर कर देना है। अब बीच में एक कटोरी रखें मेज़रमेंट के लिए और इसको फोर पार्ट्स में इस टाइप से कट करना है। आपको एज it is जैसे मैं बना रही हूँ आपको सेम ऐसे ही फॉलो करना है, वीडियो को देखते जाएं और बनाते जाएं। अब मैंने यहाँ पे मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग चार पार्ट्स में इसको हल्का हल्का डिवाइड कर लिया है। अब उसके सेंटर में हम कट लगाएंगे, तो उससे जो हमारी पेटल्स बनेंगी अभी फ्लावर की वो एकदम एक्यूरेट बनेंगी। उसके बाद हमने एक कट और लगाया है मिडल में। अब ये जो कट लगाई है बेसिकली हमारी पेटल्स हैं और एक एक आपको यहाँ से डो को उठाना है और इसको इस टाइप से ट्विस्ट करते जाना है। तो ये हमारे जैसे सूरजमुखी के फूल की जो पेटल्स होती हैं बिल्कुल वैसा बन जाएगा। एक एक पेटल्स को उठाते जाएं डो को और इसको इस टाइप से ट्विस्ट करते जाएं। तो सिमिलरली हम सबको ट्विस्ट कर लेंगे। अब हम इसके ऊपर मिल्क अप्लाई करेंगे। तो मिल्क में मैंने थोड़ा सा शुगर ऐड कर लिया था, उसे मैं इस पर अप्लाई करूँगी। शुगर ऐड करने से क्या होगा, इसमें जब ये बेक होगा तो इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। अब मैं इसके मिडल में काले और सफ़ेद तिल ऐड करूँगी और इसे एक अस्सी, एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस पे 25 से 30 मिनट के लिए बेक कर लूँगी। तो आफ्टर 25 मिनट यहाँ पे जो हमारी bread है वो बेक हो गई है। इसके ऊपर मेल्टेड बटर से इसे अच्छे से ग्रीस कर देंगे। थोड़ा सा ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स डालेंगे तो हमारी यहाँ पे sunflower bread बिल्कुल बन के रेडी है। आप देख सकते हैं बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही है और खाने में बहुत टेस्टी है। और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much friends, मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।